अपने जनम्दी काल करांता मेरा जनम्द्रूली जला जलंदर उत्थे होया पर डेड़ दोग साल दे सिगे चोदो फादर साब हुनी मेरे जलंदर पक्केत और ते रहन चले गए ते उत्थो दी जड़ी मुडली विद्धया मेरी हागी ओवी उत्थे दिया फिर ग्रेजुएशन होई ओवी आरिया कॉले कि मैं बीएड करां या पोस्ट ग्रेजुएशन कुछ करां ते फिर व्या तो बाद कुछ रखलो के करें लू मजबूरियां या कुछ हुर्जे में ते ओ नहीं मैं पड़ पाई ते पर ओ मांचे सिगा किते कि हां मैं कुछ अग्यों जरूर जड़ी विद्याउची जिग्यासा है या तो अड़े मन दे अंदर कुछ करन दी है तो ओ कुद्रत जड़ी हो तो अड़ा जरूर साथ दिन दी है यह मैं खुद जड़ी गलनू महसूस किता है गा ते ओ ही गल होई कि हुन मैं एन्ने सला मनला तकरीबन पच्ची साल दा गैप होना है ते हुन मैं ध किते ना किते थोड़ा फरकता में कह साख दिया पर जे कमा के यह अपा के हां पूरी रुकावर्टा कोई ओ चीज नहीं है ते लिखन दा जिदा सिगा लिखन दी मैं अपने स्कूल कॉलेज ते टाइम तो शुरू किता लिखना ते लिखना ते लिखना कुछ खास नी सी जो पूर अखलेन कापी ती लिखना कुछ यह ते काफी टाइम बाद फेर मेरे साथी उन्हाने क्या कि तुसी यह लिखना रख दे रहने हों विकिते शापन ली दियो यह कुछ न ते फेर बहुत चंगी गाला है कि मेरे लिखना कि आमसी मैं सून दी रहनी आ कि बहुत बहुत लिखती हैं सीता चलो हजे कुछ मैं अपने मुझ दी कि मैं कुछ नहीं लिख दी ओने लिखत कुछ नहीं मेरी चैना दम जिननी मैं चलो मैंनू थोड़ी फेर भी थोड़ी मैं आ गई यह सामणे हैं ते कई साथे तो भी बहुत वधिया लिख दी आया पर ओ विचारियां मैं विचारियां ही काऊंगी उना नू क्योंकि उना दे पाख दे विच कोई नहीं खड़दा उना ले ते मेरे मतलब हस्बेंने साथी ने मेरे ने खुद कलम मेरे हाथ फड़ाई कि नहीं तो लेक ते अग्यों के ते छपन लें दे ते फिर बस लिखे लिखके फिर एकल हो कर दिया कि जदो तो अड़े मान दे विच कुछ है तक कोई ना कोई जरिया बंदा तो अगे लाया ओन दे विच जित्थे मेरे हस्बें दा हाथ सिगा कि हाँ भी तू अगे हो उत्थे फिर सर्दार करम सिंह जखमी जी हुरे हागे सुंगरूर तो बहुत अच्छे गजलका कर दिया ते फिर ओ मतलब लिख दे लिख दे ना एक सचे थी में तो नहों जरूर गल कमांगी इंट्रस्टिंग भी है थोड़ी मोटिवेट भी कर दिया कि जदो मैं गजल जखमी सरने मेंनों क्या कि तुसी तो अड़ी गजल दे विच दम है तो अड़ी कोल भी चार वदि पर थोड़ी टेक्निकल दे तो अड़ी कमिया पेशियां है किया ओ थोड़ी तुसी मेनत करो ओदे ते मैं कर ठीक है पर अपना कई वरी लेजी जे हो जनने वी चरों पोई गाल नहीं एदी कैंदे ठीक है अपन पहला थोड़ा थोड़ा वी लगदा नहीं मैं आता लिख द जाके फोन किता ओकेंदे भी देखो कोई शाकनियां भी तुसी लिखनी सकते तुसी कभी खोली कभीता लिखो तुसी कहानी लिखो आर्टीकल लिखो गजल लिखनी चाट दो जो उनने एद्धा किया ना बढ़ा माननू मतलब वेक होया कि होई की गल होई कुसा भी आया वि अच्छा जदो फोन कट्या थे थोड़ी देर बाद जदो सोच आ किता थोड़ा फिर थोड़ा जया रिलाइस होया कि नहीं अगर उनने किया या कुछ ता मेरे पले लेकिया आया थे उस रादी गल देखो स्वेरे फोनों ना दाया शाम नो मैं कमकर मुका के अपने बच्च सेखनी लेंदी मैं रात सोणा नी हैगा एक अपने आप दे नाल भी एक कर वी सारे अंदासता कि हमें आचीज है नो ते तुसी यकीन करें हो कि मैं रात डेड़ दो वेजे तक बैठी रही हो हूँ सेख दी रही कि किद्दा कि दिमाग सारा लगाया ना तो गजल मैं उधे और गजी रहा दै कि तो मैं पूरे कर लें फिर मैं दूस्रे देन उठी ना फोन दर्दी ने फिर गालम फिर लिए तो पून की दा कि सर मां दात तुसी जेदा किया सी में वो गजल एसबयर चैदा लिखिया, वो कैंदे हांजी सुनाओ किद्धा, तो मैं सुनाई ते ओना खोश होए, कैंदे शुकरा, तुसी मतलब मेरी गालवी मननी, तुसी मेनत भी कीती, तो कैंदे मतलब भी जह साधे कुछ वड़े, जह साधे गुरुस मान जेडे है गया, वो कि शुरू तो यह ओरतां दे नालिक तरास्ती है, मैं काउंगी रही है, कोई ब्राबरता दा नहीं हैगा, इत्ते समाज सद्धाज हैगा, क्योंकि मर्द लिए एक पुरशली ता सारे रस्ते खुले है, पर औरत लिए बहुत जड़ियां एक दाएरे जड़ियां सीमत कारद देते गए हुए है, कि हाँ एथे तु जानी सकती, एथे आख अमनी कर सकती, एथे खड़ी नहीं हो सकती, बहुत सारी बंदिशा औरतां ले है, ते कुछ एक मैं गल कहूंगी कि आसी औरतां भी कई वरी उस महाल तो भी डर जन दे या या डर नहीं कहूंगी, मैं कहूंगी कि आसी कई वरी सतकार वजों भी चलो जे साढ़े ब्जुर्ग या साढ़े कार दे कुछ कहन दे या वी चलो कोई गल नहीं एदना ता एद देंसी कोई गल नहीं, आसी उना ली हांते चल दे रहने हो, जे में दे बने हुए है, पर चाहिदा है और अगर को यो चंगा और व कोई ओ नहीं है कि हाँ दे वीच कोई गलत या कुछ है ना बड़े अच्छे लोग सानू मिल दे इस रहस्ते दे वीच मिले है मैंनों मैं कमा था, बहुत अच्छे लोग संपर्क चाहिए, पर एक चाक्रा खलो जोदों तवा डेको कोई बुजुर्ग जड़े कर दे केंदे दूर्टा मिल दोख दे तदए या कि दान पर ओठे मेरे साथी ने मेरे बहुत साथ दे था मतलब जिथे गिते वी दूर नेड़े जाना हों दाया तर जरूर मैंनों मतलब पूरी स्पोर्ट होना थी है पूररा लेके भी जान देया ते किसे तरह भी मतलब जो भी लोड़त जरूरत हैगी, जरूर मेरी पूरी कर देयागी। मेरी कोशिश हुन दिया कि छेड़ी वी मैं गजल लिखा, वो पूरी बैर वजन दे वेच होवे। क्योंकि गजल है तोल तुकांत बैर वजन दे वेचे यही दे काईदे कनून जड़े है गया। वेचे रहे के लिखी जाए ताह बेतर है। मेरे साब ना किते किते के अधा भी हुन दाए भी कई वरी साथे ख्याल जड़े हुन देया ओ, वो बंदिश दे वेचे किते मर जान देया। पर गल एधा भी नहीं कि गजल वदिया लिखी नहीं जा रही है। बहुत वदिया गजल लिखी जा रही है। मतलब उमर चबेशक कई छोटे बच्चे भी या देखे जड़े वह बहुत वदिया गजल लिख रहे है। सो किते ने किते है कि जड़े नौजवान भी आ रहे है या कोई होर भी गजल दे शूकीन लिखन दे आ रहे है। तो उना नौजवान दे बिलकुल ओदे वेच्चे आना चाहिदा कि हाँ जेस तरह ओ लिखी जा रहे है। उसे तरह लिखनी चाहिए या गजल बाक्यू मेरी कोशिशता ही हुन दिया कि गजल नौजवान गी लिखां। आजकाल मैं तो अनौदसा कि खुली कविता थोड़ा जा लगपाईया। हालार कि मैंनु लीखनी नी ओळी कुछ समा पथे खेला में क्या ही सिस्गा कि कविता क्योंकी जदो मैं पट डेए से कहां थेखेला से विलकुल शिंपल पर मैंनू पता नीशी लागदा लूंधा हूंदा भी कविता। कि अधिक जादा किताब पड़ियां आदे ते कविता ते ता मैंनो अच्छी लगगर लपी बहुत जादा कविता जिमें ते हुन मैं थोड़ी-धोडी कोशिश कर दिया लिखन दी कविता ते अच्छी लग दी कविता दे विच भी अपने ओधे चेया कि तो डेली कोई दायर पर गजलते थोड़ी ओचीज आके नहीं कंट्रोल करना बढ़ना कि हाँ आचीज एथे आऊगी कि नहीं आएगी ओनू तो अनू देखना बढ़ना है मतलब ओचीज थोड़ी है एक समा हुंदा जदो असी अपने जड़े जिना नू पसांद कर दे पढ़ना जिना दियां लिखता नू पढ़ना असी बहुत पसांद कर दे आँ जिना नू या लिख पढ़दे शून दे जिना नू दीक्कार करके वो असी खोद लिखना सिख्या जिना तो फिर जदो टा आगम हों देया कोई विसायत एक उना दे नाल बैटते हैं उना दे ब्रब्बर बैटते हैं तो ओजड़ी गल केन वाली हो मंदब एक एहसास जड़ाओ क्या नहीं जा सकदा कि हां देखो बिजिनानों आसी पढ़ दे सुन दे आ रहे हैं सिके असी उना दे ब्रब्बर बैठे नाल बैठे हैं तो एक वक्राइ अनुपव जड़ा हो जान दा कि हां ची वी कुष है पर उना दा बहुत सतकार हो जड़ा है वह मिशा देल दे वीचे तो डेमान दे वेच कोई ना कोई वलवला जरूर उठ दा कि तुसी कुष करना चांदे हों की करना चांदे हों कि वरीत सब्सक्तagnu सी क्या कि मैं कुछ करना प्ला स्ब्रह्ण थाचन के मेरी अपनी 19r PB पहची अच्जान हों क्योंकि जदे यस अपनीं माता-पित कर हों ती उतने से अपनी माता-पिता डिनाम नाल पहां प्रावाव नाम नाल इस सारे ज्वन दे हुँं एक ए फ्लान निया प्र पर मेरे मान किते ना किते सिगी के नहीं एक और अथ दी अपनी पहचान भी होनी चाहिए ते यकीन करें के होन जोदो कई वरी फंक्षनाते जन्दे यह ते कोई को कहां जी है अमर्दी हस्बेंड है यह अमर्दी बेटी है बड़ा एक मतलब प्राउड जी हुन दा के हां असी जोड़ा होना चाहिए एक और अच्वी अपनी पैस्चान जेडिया ओनी चाहिए ओनी चाहिए ते जे मैं गल्करा असाहित दे वेच जिमें आइए यह किता हना जोदो मैं अतलब एकता ज़ो स्कूल-कॉलेज देविच सिगे थे जदो पढ़ दे सिगे थे एक स्लेबस दि कि यहनों चेती चेती पड़ लेगे बहुत ज्यादा है मतलब शुरू तो मैंनों बढ़ा रहे है एक ता ओ गल्ला ने मैंनों बहुत मतलब कीता है इस खेतर देवे चानली थोड़े बहुता मेरा जो सहयोग या साथ कहलो एक उन्हा दिना देविच जदो कॉलेज में पड़ सायद तो नूवी पता होगा सरीता नामदी एक मेगजिन निकल दी सी कि सरीता देवेच की हुंदा सी कि जनियों देवेच कहाणियां हुंदी यां कोई आर्टीकल हुंदा सी ता ओधे उपर 4-5-6 लाइना दी शायरी लिखी हुंदी हुंदी सी मैं वो पड़ दी हुंदी स संगीत बहुत सुनती हैं मुजिक बहुत मैं जे कैदमा भी मेरी हार्ट बीट अना ता कोई गलत नहीं है तुसी ये कीन करें हो मैं मतलब शुरू तो जदो मैं अन्मेरिट सेगी उदो तो होन तक मेरी किछन दे विच रेडियो प्या हुआ है ते जे मैं होर कोई काम कर दिया क कोई सफाइध कोई कप्ड़ी तौन दे कुछ भी कम गर दिया ता मेरे कोल मेरा रेडियो मेरे फोन ते सोंक छोड़ेवन चाहिए और चल दे और जाई था मेंनो कम कर दिदा पता नहीं लगता नहींनू थकावड़ तो नहीं पता चल चल दा भी हां मैं कोई कम किता या iddies कि यह आयो में सुनिजी जाए भाना जो मैasmाती हैं जो मेरी रुनो मैं कर णुर्णा को diferente मैं मतलग मोस्केमिंख लुखन संगीद में अग रब डे नाल जेददा बंदा कि एप जुड जन लुड जटै मैं उस भी हो जन दी हैं किते ने किते मैं लगदा में लगदा मैं मीजिक जडा सून दी रहें, मैं घुलामअली सब दी गजलां जडेशिंग लुप छडी। कॉलज ते लुप लुप चैहाँ खुदी रहें, जड़ तन यादे रहें. जो भी ऐसी चीज ना समान ले ओंदे सी, कोई कपड़ा ले ओंदे सी, ओ हमेशा याद ता कागस दे लिफाफे दे हुंदे सी, या फिर ओ अखवार दे पीज दे विच रैप किते हुंदे सी, ओ जोदो भी ओना, ओ मैं पड़े तो बिना निसी सूट दे हुंदे, एको बड़ जोदो पड़ा ले ओंदे सी, जोदो एद दावी कोई चीज मेंनु मिलनी, अखवार दी को कटिंग मिल गी, कोई कितो हो भी कुछ भी, हजे कि इन ना भी पता होना कि ए मेरे जी मैं उत्ते स्टूरी पढ रही आते मैंनू पूरी निमे पढ़ होनी, क्योंकि ओना पीस होना तो हो देतों की, पर फेर भी मैं पड़े तो बिना नी शुटना, ए तीन चार कारण हैंगे मैंनू लगदा वी शायद मेरा साइद केतर दे वीच ओन दे जड़े कारण बने जेगे, जड़ियां मार्किट दे वीच बहुत अजिकल तड़ा तड़ केलो के किता बाह आ रही ह किते ना किते ओना दा जेड़ा है तारो मदार सारा ओ मैंनू लग रहे है वी एक ता लेखक जेड़े हो बहुत काली कर लंदे किता आप छपमाण ले बहुत ज्यादा ए नहीं देख देको दा मैटर है छपन दे लाएक या नहीं है बस ओ एक अपना नाम बनान दिखाते है बहुत जल्दी किताब शपमाण दी काल कर देया एक कारणों हो गया एक पब्लीशर प्रकाशक जेड़े हो वी मैंनू लगदा वी किते ना किते वी जेड़ा लेखक लेके आ गया बनके वी हां वी किताब छापतो था चलो जी आनने पैसे दिव अपना प्रॉफिट देख मैटर नहीं देख देवी ओ शपन जोग है नहीं है किते ना किते प्रकाशक वी जिम्मेवर है कि जड़िया किताबाई निया आ रहे हैं और पाठक दी गल करांता इदना दी गल नहीं है कि पाठक सारे जड़े हो सारी दर निया किताबाँ पढ़ रहे हैं पाठक जड़े है बहुत स्याने बहुत समझदार है गिया वह मतलब किताब बाद चूस कर दे वह दिया कि हां A किताब पढ़नी है बाकी जड़े बजा रहा हो मैंनू लग दाया आभी किताब्म नल्यामी पर हो रहे हैं उन्ना पड़ेया नहीं जा रहे हैं साहित चीज नहीं आ रही है वो गिन्ती तो जरूर हो रही है कि अन्या किताब्माँ शप गई यह ना यह हो गया पर उदे विच कुछ गल की या कैन दी साहिते जो छप रहाया या ओचीज नहीं आ रही है किते ना किते लगदा है कि जाता है दे ते कोई इदान दा बोर्ड भी ठाया जावे जड़ियां किताब्माँ शपन जोग जड़ियां है गया ओच शपन ते यह फिर जड़े असाठी प्रकाशक और जरूर इस गल वला ते आंदेन के हां सी ओही किताब्माँ शपांगे कुछ एद्ना देवी ते एक उना दे हाथ ची भी है कि हाँ जरूरो देखन के मैंटर चपन लाइक है तच आपन अदरवाइस ना करदेन कोई नहीं है ते बाक्की चड़ी कल है कि लेखक दे ओवी इस जरूर नूर लैंड के हाँ भी जे सही है तास ही छपवाई है जाव मैं दसना चाहूंगे कि मेरे लिए एक बहुत मान करन वड़ी गल्ला भी अज तक जिन्ने भी फंक्षन हुए या मैं जिन्ना विच वीचर दे रही है पुर्ष लेखक जिन्ने है गया मैंनो बहुत मान प्यार सतकार बहुत मिल्या है कोई एदना फरक नी लगया है कि हाँ यह औरते बैठिया या कोई मतलब हैगा हना ओ कोई मैनो फरक नीक हास लेना लगया है गा बिलकुल एक स्मूद ली जा मेरे इना चलिया कि हां मैं गई है एज एज राइटर गई है एज लेखक गई है एदनी की मेल फीमेल दा ओ कोई उनी है गा जदो से मतलब फंक्षन वे पणिन दाया कि तुसी जाओ जिद्धान दी तुसी अंधा बना कर जाऊंगे न तौनो हो जिद्धान दी सोच उन्हें टो और ओदना ही मिलना नेच्छाल कि मेरा अपना esse एज दो रेया एक्सपिरियंस यह कि मैनों तकरीब साब जिनने फंक्षन यह तक मैं अटेंड की त या कुछ तो अनु लाग रहा भी एहे मेरे मुताबिक नहीं आए थे दा हो ता तुसे वो फंक्षन चाड़ गया जो ता कि जड़े उत्थे दे बाकी जड़े हैगे पुरशा या उत्थे दिलो कोई कुछ भी रखलो ता उन्हानों है है सास हो वे कि अगर इक औरत तो उठके गई या तो क्यों गई है हाना वह साड़े महाल करके आया साड़े तो सरक्षत नी महसूस नी कार रही साड़े तो यकी या ओनानु भी सोचन थोड़ा टाइम देना चाहिए पर मतलब ज्यादा तार एद्दा नहीं हुंदा हैगा कि सारी दुनिया माड़ी नी हुंदी हैग पर थोड़ा अपने हिसा अबनाल दीख सुनके सुच समझ के तुसी जाओ वदिया विचार लेके जाओ कोई माड़ा नी हैगा वदिया सारी कि इक गल जड़ी मैं दिख दिया अज कल के जड़ी असी जो भी लिख दे पड़ दे यां कोई रचना एशाडी मनलो कोई अगर उनुंपड़ दाया तो ओ मतलब कि उस रचनानों एंज्वाय नी करदा यां रचनानों नहीं पड़ दा त्यान ओ त्यान नी दिन्दा जेड अगॉडिंगली उस रचना नो मानसतकार मिले या मतलब मिल दाया है पर अजय हा नहीं होना चाहिदा क्योंकि रचना था रचना यह ओदा लिखन वाले था मतलब ना देखो तरफ यह देखो कि हां उस रचना देविच किया यह ओडिया और की संद्री हादे रही है कई वारी रचना बहुत वदिया लिखी हुन दिया पर जो दो पता लगदा कि फलाने बंदीन नहीं बहुता नाम निया यह कोई बहुता ओधी क्यों अजय ओदा प्रभाव यह जान दिया तो ओ रचना अंगाडी जी रह जान दिया ते कई वारी देख्या वी एमेजी दी रचना हां ही थोड़ा अ मिटा चाहिए दाए फर्क intuit और अचकड़ ग्रण मतलब की पड़ान दाजी इस मतला इक चंगा पाठक क्यों Gedal हो रही है यह जंगा आपउर्पाथ और जी मेंने बहु पच्छानों और एक देनी रहे एक समा जाओना नो एक गाइडेंस नी दे रहे कि हाँ एक साहित पड़ंग दा जड़ा है गाया एवी एक जरूरी गल है गिया ने कम माई जरूरी साहित देनाल जोडना सब तो पहला कर तो शुरू होना चाहिदा माता पिता अगर तो अगर त पावे छोटी लाइब्रेरी होगी क्यों कार्देविच असी बहुत मेंगा मेंगा स्माल लेकर रख देयां पर सद्धिये तरास्ति है कि असी किताबां जड़ी है किताबां दी असी ओनी वैल्यों नहीं जान दे हैगे जो उनादी है बंदी है तुसी देखोंगे मेरे जड़ी पसांद है है रखनी मैंनू बड़ी पसांद लगदी मैंनू लगदाए जिथे किताब रख दी उस जगा दी शोबाई मतलब अलागई बाट जन दी है ते ए मतलब करों जरूर होना चाहिए बी पाठक जड़े करों पैदा किते चान पड़न किताब उस तो बाद ज मतलब हो विए ना कि हां उत्यों अपनी मन पसंदी जड़ी किताब कोई वी ओनू जे छोटा बच्छा ता उनू अपने साबना किताब काड़ी कि जरूर देओ कि हां पड़ो क्योंकि कोई जड़ी जड़ी शोग है पैदा हुंदा हो जिदधा जड़ी बच्पन तो असी प आप मा यह पाठक जड़ों अपने आप ही बन जालता है मेरे हिसाब ना था इंग ही कला है जरूरी एक पाठक बढ़ने लिए मैं सुनेहा नहीं देना चाहूंगी मैं इक दोक मतलब गुजारिश कुछ करना चाहन दिया बे इक ता आओ अपा सारे कुद्रत नूँ प्यार करिये कुद्रत दे नेडे हुई यह जिन्ना हो सकते है क्योंकि जे हो जाए आज दे समस्यामा चाल रहे है जो संकर्ड आ रहे हैं और जो रुकावटा आ रहे हैं असाड़े जीवन दे विच मैंनू लगदा वियो किते न किते जेड़ा असी कुद्रत देनाल छेट-छड़ कर रह चाहें यह समेधी लोड़ा आकी असी कुदरत देनाल जुड़िये, कुदरत देनाल जोड़ना एक तरह नाल रभ देनाल जुड़ना है, मेरी जिननिक मैं महसूस किता है इस गालनु, सो कुदरत नूं समाढिये, तांकि जड़े आ हुन एनने असी देख रहे हैं न प्यानक सम देख रहे हैं शायद जे असी कुद्रत नो संबाल या हुंदा ता ये समा ना देखन देख देख देशी सो एक ता कुद्रत ने जड़ा है समतोल बनाके रखिए तूसरा मैं फिर कोईगी के जमें संगीत सुन दियां ता तुसे भी सारे सुनो क्योंकि संगीते विच एक संगीत ना जूड़ देऊ ना ता बहुत ओ वी एक तरना रभ नल जूड़ नहीं है संगीतना जूड़ देऊं तुसी ता ना फिर तीसरा एक मैं गुजारिश तीसरी जेड़ी है कि यो करनी चाहूंगी के जियो और जीने दू खुद भी जियो बाकियान वी जीन देऊ क्य कोई जिन्दगी है नो लडाई या चगड़ें देवेची पए हो यहां क्यों एद्धा क्यों एक मैंनो लगदा वी पुराणा जेड़ा अपना सिगा सभ्याचारा खलो यह पुराणा अपना जो भी महाल सिगा ओह जे आसी जे फेर क्रियेट कर लेए ओह ही मिलवर्तन ओह चीजां आसी एनी मैंनी केंदी हागी के तुसी मतलब तरक्की ना होवे देजदी जासी ओनी ओह एक पासे अगल के जड़ा समा हेगा जरूर बदल दाया और बदलना चाहिदा भी है बदल आप जरूरी है पर किते ना किते अपने नू लेके तुरिये उस सारिया चीजां ज झाल झाल जड़िया मतलब समाजिक कद्रा कीमता है गिया अना अपने परिवारी करिष्टे जड़े उनानू समाल लएए उना दे विचर जड़िये उनानू समाल लेए तब बहुत मतलब में के निया कि कसी वधिया जड़ा उपराडा हो कर सकती है